हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Income Elasticity Of Demand. इस कॉन्सेप्ट के अंदर हम देखेंगे कि किस तरह से जो डिमांड कॉन्सेप्ट को लेके हमने जो सीरीज़ कंप्लीट की, जहाँ पे Demand Analysis पे हमने देखा था कि किस तरह से कॉन्सेप्ट ऑफ डिमांड एग्जैक्टली क्या होते हैं, लॉ ऑफ डिमांड और डिमांड कर्व, इन कॉन्सेप्ट के साथ हमने कंप्लीट किए थे Demand Analysis इस कॉन्सेप्ट को, जो इजीली अवेलेबल है हमारे प्लेलिस्ट पे। उसी के साथ हमने इसके बाद हमने जो सीरीज़ स्टार्ट की जो कहती है कि Elasticity Of Demand एग्जैक्टली क्या है और किस तरह से उसके जो टाइप्स होते हैं, इस टाइप की सीरीज़ हम कंप्लीट करने की कोशिश कर रहे हैं, जहाँ पे हमने इस टॉपिक पे सात यहाँ पे जो पार्ट्स यहाँ पे कंप्लीट करने की कोशिश कर रहे हैं, जिसमें Part-1 के अंदर हमने Elasticity Of Demand एग्जैक्टली क्या है इसके बारे में डिस्कस किया। Part-2 के अंदर हमने Price Elasticity Of Demand को हमने प्रेजेंट की। Part-3 के अंदर हमने Method Of Measuring Price Elasticity Of Demand को कंप्लीट करने की कोशिश हमने Part-2 बनाए, जो मेथड कौन से यूज़ होते हैं Price Elasticity Of Demand को कंप्लीट करने के वजह से। उसी के साथ नेक्स्ट जो पार्ट बनता है इस सीरीज़ में Part-4 जो बनता है वो कहता है Income Elasticity Of Demand, जो कहता है कि Elasticity Of Demand को यहाँ पे जो मेथड्स है, ये मेथड्स के अंदर या हम कहें उसके जो टाइप्स है, सिर्फ और सिर्फ प्राइस को एक मेनली फैक्टर माना जाता था, बट उसके प्राइस के अलावा भी अदर जो फैक्टर होते हैं, जिस तरह से प्राइस के अलावा इनकम या हम कहें क्रॉस इलास्टिसिटी, प्रमोशनल या जिसे एडवर्टाइजमेंट या सब्सटीट्यूशन गुड्स, ये भी मायने रखते हैं और इनका जो इम्पोर्टेंसनेस है ये इम्पोर्टेंट ये फैक्टर भी मानते हैं और इसकी वजह से ही सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे प्राइस ये main factor Elasticity Of Demand के अंदर वर्क नहीं करता कि इसके अलावा भी जो फैक्टर्स होते हैं इसको भी हम कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे, जिसमें सेकंड जो इम्पोर्टेंट फैक्टर आता है वो कंज्यूमर का इनकम आता है। तो जिस तरह से इनकम में चेंज होगा तो इनकम के चेंज होने के साथ साथ किस तरह से कोई भी कंज्यूमर उनकी ज़रूरतें फुलफिल करने के लिए कौन से गुड्स या कमोडिटी को यूज़ करके अपने जो यूटिलिटी है वो फुलफिल करते हैं, इसके साथ साथ ये मेन फैक्टर उनका इनकम यहाँ पे हमें दिखाई देता है। तो मेन फैक्टर माना जाता था जो Elasticity Of Demand के अंदर जो प्राइस और डिमांड इनके साथ इनवर्स रिलेशनशिप को प्रेजेंट किया जाता था। जिस तरह से हम कहें जो ये एक्सप्लेन करता है हमें लॉ ऑफ डिमांड, तो लॉ ऑफ डिमांड हमें यही कहता है कि जिस तरह से प्राइस के बढ़े तो यहाँ पे डिमांड घटती है, अगर प्राइस कम होते हैं तो डिमांड बढ़ती है।
ये रिलेशनशिप को हमें लॉ ऑफ डिमांड में हमने इसे स्टडी किया, बट ये लॉ ऑफ डिमांड ये एक्सप्लेन करने में फेल होती है कि किस तरह से कितने परसेंट से यहाँ पे डिमांड में चेंज आया, जो प्राइस में किस तरह से या कितने परसेंट से चेंज हुआ है, ये चेंजेस बताने में लॉ ऑफ डिमांड फेल होती है। वहीं पे Elasticity Of Demand ये उनकी जो मेथड्स है, ये मेथड के साथ हम उससे इंडिकेट करेंगे कि किस तरह से कितने परसेंट से जो चेंज हुआ है, प्राइ जो प्राइस में चेंज हुआ या अदर फैक्टर में किस परसेंट से चेंज हुआ है, किसके वजह से यहाँ पे डिमांड में जो चेंजेस आया है, इससे ही यहाँ पे मेजर किया जाता है। और इसी के साथ एक प्राइस ही एक मेन फैक्टर नहीं होता है। बट हम देखें जो Elasticity Of Demand को ये प्रेजेंट करने के साथ साथ डॉक्टर अल्फ्रेड मार्शल ने ये एक मेन फैक्टर ही माना था कि प्राइस ही एक मेन फैक्टर है जिसकी वजह से ही डिमांड में चेंजेस आते हैं। बट कई ऐसे इकोनॉमिक्स थे कि उनके नज़र से हम देखें तो हमें पता चलता है कि सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे प्राइस ही मेन फैक्टर नहीं है, प्राइस के अलावा भी कई ऐसे फैक्टर हो सकते हैं जिसकी वजह से ही डिमांड में चेंजेस आते हैं। तो इन शॉर्टली हम कहें जो लॉ ऑफ डिमांड हमें कहता है कि जो क्वालिटी है, जो क्वालिटी किसके वजह से चेंज हुआ है, क्वालिटी के जो चेंज होने के वजह से यहाँ पे डिमांड में चेंज आता है। तो Elasticity Of Demand ये हमें क्वांटिटी को यहाँ पे फोकस करती हुई, प्रेजेंट करती हुई दिखाई देती है। तो दोनों में डिफरेंस जो आता है, लॉ ऑफ डिमांड हमें क्यों इतना इंपॉर्टेंट है और उसके साथ साथ जो सेकंड यहाँ पे जो साइड एक्सप्लेन करने की कोशिश यहाँ पे Elasticity Of Demand प्रेजेंट करती है कि किस तरह से जो डिमांड में कितने परसेंट से चेंज आया है, इसे ये Elasticity Of Demand कहती है। तो लॉ ऑफ डिमांड ये क्वालिटी पे फोकस करती हुई दिखाई देती है। तो इस तरह से हम देखें जो Elasticity Of Demand है, इसका एक मेन जो यहाँ पे हम इस वीडियो के साथ Income Elasticity Of Demand इस पॉइंट को हम एक्सप्लेन करने की कोशिश आज के इस वीडियो में करने वाले हैं। तो इस तरह से हम देखें जो Income Elasticity Of Demand हमें क्या एग्जैक्टली कहती है, तो वो कहती है responsiveness of a consumer purchase a particular commodity to a change in his income. Income elasticity of the demand means the ratio of percentage change in the quantity demanded to the percentage change in income. तो इस मेथड के साथ हम देखें तो Income Elasticity Of Demand ये इन शॉर्टली हमें यही कहती है कि जो रिस्पॉन्स जो आता है कंज्यूमर जो परचेस करता है एक पर्टिकुलर ऐसी कमोडिटी जिसके अंदर होने वाला जो चेंज है, डिमांड बढ़े या घटे, ये डिपेंड करती है उस कंज्यूमर की जो इनकम होती है। ये इनकम ही एक मेन फैक्टर यहाँ पे साबित होता हुआ दिखाई देता है कि जिस तरह से इनकम में कंज्यूमर के चेंज आता है तो उसके वजह से उस जो कंज्यूमर जो कमोडिटी का यहाँ पे जो यूज़ करेगा उसकी डिमांड बढ़े या घटे, ये मेन फैक्टर यहाँ पे इनकम भी साबित हो सकती है।
तो इस तरह से Income Elasticity Of Demand ये एग्जैक्टली हमें ये प्रूव करता है कि कितने परसेंट से चेंज आया है क्वांटिटी के अंदर जो डिमांड यहाँ पे उस गुड्स की, की करने वाले हैं, क्योंकि वो डिपेंड करेगी उसकी जो इनकम में कितना चेंजेस आया है, इनकम में जितना चेंज आया और उसके वजह से रिस्पॉन्स यहाँ पे क्या मिला है उस कमोडिटी की डिमांड के अंदर कितने परसेंट से चेंज हुआ है, यही एग्जैक्टली हमें प्रेजेंट करता है income elasticity of demand. Definition के अंदर हम देखें तो प्रोफेसर स्टोनियर और हेग हमें उनकी डेफिनेशन इस तरह से Income Elasticity Of Demand को लेके हमें प्रेजेंट करते हुए दिखाई देते हैं। वो कहते हैं income elasticity of demand show the way in the which a consumer purchase of any goods change as a result of change in his income. Professor Stonier और हेग हमें कहते हैं कि किसी भी कंज्यूमर की अगर डिमांड के अंदर अगर चेंज आता है या हम कहें उसकी परचेसिंग पावर अगर बढ़ती है तो उसका एक ही रीज़न होता है क्योंकि उसकी इनकम में चेंजेस आया है या उसकी इनकम यहाँ पे बढ़ी हुई है, इंक्रीज की गई है, इसकी वजह से उसकी डिमांड में चेंज आना, ये उसकी जो कमोडिटी है उसको परचेस करने की पावर उसकी बढ़ी हुई है, यही प्रोफेसर स्टोनियर और हेग हमें कहते हैं। तो उस तरह से प्रोफेसर वाटसन हम वाटसन हमें कहते हैं income elasticity of a demand means the ratio of the percentage change in the quantity demanded to the percentage change in income. तो प्रोफेसर वाटसन हमें कहते हैं कि किसी भी कंज्यूमर की जो इनकम जो चेंज होती है इनमें कितने परसेंट से चेंज हुआ है और उसके वजह से उसकी डिमांड में कितना चेंजेस आया है, ये परसेंटेज चेंज में ही यहाँ पे रेशो यहाँ पे प्रेजेंट करने की कोशिश प्रोफेसर वाटसन हमें कहते हैं। थर्ड यहाँ पे जो डेफिनेशन है प्रोफेसर रिचर्ड लिप्से हमें कहते हैं कि the responsiveness of the demand to the change in income is terms as the income elasticity of demand. तो यहाँ पे जो डिमांड और इनकम की यहाँ पे जो रिस्पॉन्सिवनेस यहाँ पे जो प्रेजेंट की गई है रिचर्ड के द्वारा, वो कहते हैं कि जो रिस्पॉन्स अगर मिलता है, जितना चेंज यहाँ पे मिला है इनकम के अंदर, उसका जो रिस्पॉन्स आएगा, ये जो डिमांड के अंदर रिस्पॉन्स मिलेगा, इसको ही मेजर किया जाएगा income elasticity of demand. Income elasticity of demand को प्रेजेंट करने के लिए ये फॉर्मूला एक हेल्पफुल यहाँ पे साबित होता है, जहाँ पे E Y is equal proportionate change in quantity demanded upon proportionate change in income. जो सिंबल से हम प्रेजेंट करेंगे तो ये सिंबॉलिकली यहाँ पे प्रेजेंट करता है E Y is equal delta Q upon Q divided delta Y upon Y is equal delta Q upon Q multiply Y upon delta Y. तो यहाँ पे इन शॉर्टली ये रिजल्ट हमें यही मिलता है कि ये कहता है कि अगर इसको और भी बेहतर तरीके से यहाँ पे, अ, सिंपली यहाँ पे प्रेजेंट करें तो हमें इसका जो फॉर्मूला मिलता है Y upon Q multiply delta Q upon delta Y. तो ये प्रेजेंट करता है सिंबल, ये क्या हमें प्रेजेंट करता है, ई वाई का मीनिंग होता है income elasticity of demand, delta Q change in the quantity demanded, Q present करता है इनिशियल डिमांड, जो एक्चुअली जो बिफोर जो क्या डिमांड थी उसे प्रेजेंट करता है, डेल्टा वाई प्रेजेंट करता है चेंज इन इनकम, और वाई जो प्रेजेंट करता है इनिशियल इनकम, जो बिफोर इनकम क्या थी चेंज होने से पहले यही प्रेजेंट करता है। इस फॉर्मूला के साथ हम यूज़ करेंगे और वैल्यू अगर पुट करेंगे तो हमें Income Elasticity Of Demand ये रिजल्ट हमें मिल जाता है। इस तरह से हमारा जो इम्पोर्टेंट इस कॉन्सेप्ट के अंदर जो पॉइंट कहता है वो कहता है degrees of income elasticity of demand. इस कॉन्सेप्ट के अंदर हमें ये फोकस करता हुआ ही एक इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट मिलता है, जहाँ पे Income Elasticity Of Demand के अंदर यहाँ पे फाइव टाइप्स के यहाँ पे डिग्रीज या फाइव टाइप्स यहाँ पे Income Elasticity Of Demand को इंडिकेट किया जाता है, जिसमें फर्स्ट है negative income elasticity, second zero income elasticity, third unitary income elasticity, fourth income elasticity is greater than one, fifth income elasticity is less than one. In five type से हमें degrees of income elasticity present करती है कि किस तरह से इन मेथड से पांच जो डिग्रीज है इस पे हम डायग्राम के साथ और भी इजीली यहाँ पे देखेंगे किस तरह से चेंजेस होते हैं। तो जो फर्स्टली है जो कहता है negative income elasticity. Negative income elasticity ये कहता है कि किसी भी कंज्यूमर के इनकम में जो चेंज होता है तो उसके अपोजिट यहाँ पे डिमांड के अंदर यहाँ पे जो चेंजेस दिखाई देते हैं ये चेंजेस को कहा जाएगा नेगेटिव इनकम इलास्टिसिटी। ये सिचुएशन हमें गिफिन गुड्स या लो लेवल गुड्स के अंदर ही दिखाई देते हैं, जिसमें कंज्यूमर की इनकम में तो चेंज हुआ बट हमें हमारी जो जो कंज्यूमर है उसकी जो डिमांड है, डिमांड के अंदर नेगेटिव इफेक्ट इनकम के साथ दिखाई देता है। जो गिफिन गुड्स और लो लेवल के गुड्स होते हैं इसको डिमांड करना कंज्यूमर छोड़ देता है और एक स्टैंडर्ड गुड्स को खरीदने की कोशिश करता है। तो इनकम जिस तरह से कंज्यूमर की चेंज होती है उसका इम्पैक्ट यहाँ पे गिफिन गुड्स या लो लेवल गुड्स को छोड़ के एक अच्छे गुड्स को खरीदने की कोशिश एक कंज्यूमर करता है, इसे नेगेटिव इनकम इलास्टिसिटी ये प्रेजेंट यहाँ पे एग्जाम्पल परफेक्टली दिया जाता है। नेगेटिव इनकम इलास्टिसिटी किस तरह से वर्क करती है इस डायग्राम के साथ और भी बेहतर तरीके से समझने की कोशिश करेंगे, जहाँ पे एक्स एक्सिस पे क्वांटिटी दी गई है और वाई एक्सिस पे यहाँ पे इनकम इन रुपीस में इंडिकेट किया गया है। जो डी डी कर्व है ये डिमांड कर्व को प्रेजेंट करता है, जहाँ पे जो इनिशियल यहाँ पे जो इनकम थी ये इनकम और जो इनिशियल क्वांटिटी किस तरह से है इनमें क्या डिफरेंस आता है यही ये प्रेजेंट करता है।
तो यहाँ पे जो, अ, इनिशियल जो प्राइस है या हम कहें बिफोर जो इनकम थी, ये इनकम ओ वाई इतनी थी और इसकी वजह से कंज्यूमर अपना जो डिमांड था ये डिमांड ओ क्यू इतनी प्रेजेंट करता था। बट जिस तरह से कंज्यूमर की इनकम में अगर चेंज आता है, ये चेंज वाई वाई वन तक जाता है, तो यहाँ पे जब इनकम में चेंज आता है तो इसका इम्पैक्ट नेगेटिवली डिमांड के अंदर दिखाई देता है, जहाँ पे क्वांटिटी ये क्यू से क्यू वन तक कम होती हुई दिखाई देती है और ये ओ क्यू वन इतनी प्रेजेंट करती दिखाई देती है, जहाँ पे इनकम ओ वाई वन इतना होता है। तो यहाँ पे Income Elasticity Of Demand यहाँ पे नेगेटिवली वर्क करता हुआ दिखाई देता है। सेकेंड डिग्री हमें कहती है zero income elasticity. Zero income जो जीरो इनकम इलास्टिसिटी हमें कहती है कि जितना चेंज कंज्यूमर के इनकम में आया है बट यहाँ पे जो डिमांड के अंदर कोई भी चेंजेस अगर नहीं दिखाई देते हैं तो इसको जीरो इनकम इलास्टिसिटी कहा जाएगा। अगर हम कहें कि कंज्यूमर की इनकम बढ़ी है तो इनकम बढ़ने की वजह से कोई भी कंज्यूमर सॉल्ट को ज़्यादा खरीदने की कोशिश नहीं करता है, तो इसके वजह से जितना उसकी ज़रूरत है सॉल्ट को लेके वो इतना उतना ही जो प्रीवियसली यहाँ पे डिमांड करता था उतना ही करेगा, या उसकी सॉल्ट की प्राइस घटे या बढ़े, बट इनकम यहाँ पे कोई भी रिस्पॉन्स यहाँ पे वो कंज्यूमर की इनकम से नहीं हो पाते हैं तो उसको यहाँ पे ज़ीरो इनकम इलास्टिसिटी कहा जाएगा। इस डायग्राम के अंदर हम देखेंगे कि जीरो इनकम इलास्टिसिटी एग्जैक्टली किस तरह से वर्क करती है, जहाँ पे एक्स एक्सिस पे क्वांटिटी, वाई एक्सिस पे इनकम दी गई है। जो इनिशियल जो इनकम थी ओ वाई इतनी थी और उसी इनकम से साथ साथ क्वांटिटी यहाँ पे ओ क्यू इतनी ही यहाँ पे प्रेजेंट करती हुई दिखाई देती है। इनकेस हम मान लेते हैं कि अब कंज्यूमर की इनकम अब बढ़ गई है, इनकम वाई वाई वन से यहाँ पे इंक्रीज हुई, तो यहाँ पे टोटली इनकम कंज्यूमर की ओ वाई वन इतनी हुई। तो यहाँ पे इनकम बढ़ने के वजह से बट यहाँ पे डिमांड में कोई भी चेंजेस नहीं आता है, तो यहाँ पे जो डिमांड है ये डिमांड ओ क्यू इतनी ही क्वांटिटी की की जाती है। तो इसमें जो ज़ीरो इनकम इलास्टिसिटी यहाँ पे दिखाई देती है कि कोई भी चेंजेस यहाँ पे ऐसे कमोडिटी के अंदर नहीं हो पाते हैं और इसका जो रिस्पॉन्स है ये रिस्पॉन्स यहाँ पे टोटली ज़ीरो दिखाई देता है, जहाँ पे डिमांड कर्व यहाँ पे वर्टिकली यहाँ पे हमें स्ट्रेट से खड़ा हुआ दिखाई देता है, जहाँ पे कोई भी चेंजेस यहाँ पे डिमांड के अंदर नहीं दिखाई देता है। थर्ड यहाँ पे डिग्री कहती है कि यूनिटरी इनकम इलास्टिसिटी। यहाँ पे कंज्यूमर के इनकम में जितना चेंजेस हुआ है उतना ही चेंजेस अगर डिमांड के अंदर हमें मिलता है तो उसे यूनिटरी इनकम इलास्टिसिटी कहा जाएगा। अगर हम मान लेते हैं कि कंज्यूमर के इनकम में 25% से चेंज हुआ है तो उसकी जो कंजम्पशन लेगा उस कमोडिटी के अंदर या गुड्स के अंदर 25% से डिमांड के अंदर अगर चेंज होता है तो उसे यूनिटरी इनकम इलास्टिसिटी कहा जाएगा।
डायग्राम के अंदर हम देखें यूनिटरी इनकम इलास्टिसिटी हमें प्रेजेंट करता है। डायग्राम के अंदर एक्स एक्सिस पे क्वांटिटी दी गई है और जो वाई एक्सिस है, वाई एक्सिस पे इनकम इन रुपीस में प्रेजेंट करता हुआ दिखाई देता है। और डी डी कर्व यहाँ पे 45 सेल्सियस पे यहाँ पे स्ट्रेट ऊपर जाती हुई लाइन हमें डिमांड कर्व दिखाई देता है। तो हम देखें जो यहाँ पे इनिशियल जो इनकम थी वो वाई इतनी थी और उस पर ही बेस करती हुई यहाँ पे जो डिमांड है, डिमांड ओ क्यू इतनी ही थी। जिस तरह से जितने परसेंट से यहाँ पे चेंज होता है जो डिमांड यहाँ पे किस तरह से इनकम से रिलेट करता है, तो यहाँ पे इनकम में चेंज आता है वाई वाई वन इतना, तो यहाँ पे वाई वन इतनी जब इनकम होती है उतना ही चेंजेस उसी रेशो के अंदर डिमांड के अंदर दिखाई देता है, जहाँ पे डिमांड ओ क्यू वन इतनी प्रेजेंट करती हुई दिखाई देती है। तो इसी तरह से जितना यहाँ पे इनकम में चेंज आया उतना ही यहाँ पे क्वांटिटी के अंदर डिमांड यहाँ पे उतना ही चेंजेस दिखाई देता है। तो इसे यूनिटरी इनकम इलास्टिसिटी कहा जाएगा। हमारा next degree income elasticity of demand का कहता है income elasticity is greater than one, जहाँ पे इनकम में जितना चेंज आया उससे कई ज़्यादा डिमांड के अंदर चेंजेस हमें दिखाई देते हैं, तो इसे ग्रेटर देन वन सिचुएशन कहा जाएगी। यहाँ पे हम कहें कि कंज्यूमर की इनकम में जितना चेंज आया उससे कई गुना चेंज हमें डिमांड के अंदर मिल पाते हैं। तो इसे हम एग्जाम्पल देखें तो ये लग्जरी गुड्स या फैशनेबल गुड्स या लग्जरी लाइफ, इसी सिचुएशन के अंदर हमें ग्रेटर देन वन ये सिचुएशन मिलती है। जहाँ पे कंज्यूमर की इनकम में 25% चेंज हुआ है तो उसके डिमांड के अंदर हमें 30% चेंज अगर मिल पाता है तो उसे ग्रेटर देन वन ये सिचुएशन दिखाई देती है। डायग्राम के अंदर हम देखें तो एक्स एक्सिस पे क्वांटिटी दी गई है और वाई एक्सिस पे इनकम जो रुपीस में यहाँ पे हमें प्रेजेंट करता हुआ दिखाई देता है। और इस तरह हम देखें जो हमारा डिमांड कर्व है, ये डिमांड कर्व डी डी जो यहाँ पे एक्स एक्सिस पे यहाँ पे थोड़ा पैरेलल होता हुआ दिखाई देता है, तो दिखाई देता है कि वो इतना इलास्टिक है जो ग्रेटर देन वन सिचुएशन किस तरह से दिखाई देती है। तो यहाँ पे इनिशियल हमारी जो इनकम थी ओ वाई इतनी थी और हमारी उसी इनकम पे बेस कर दी हमारी क्वांटिटी यहाँ पे ओ क्यू इतनी दिखाई देती थी। बट यहाँ पे हमारे इनकम के अंदर कंज्यूमर की इनकम में वाई वाई वन इतना चेंज हुआ और हमारे डिमांड यहाँ पे क्यू क्यू वन इतना ग्रेटर देन वन या इसी ज़्यादा यहाँ पे जो क्वांटिटी के अंदर डिमांड यहाँ पे हमारा चेंज होता हुआ दिखाई देता है। जो इनकम में जितना 25% अगर चेंज होता है तो यहाँ पे 30% से भी ज़्यादा यहाँ पे क्वांटिटी डिमांड यहाँ पे चेंज होती हुई दिखाई देती है। तो इस सिचुएशन के अंदर हमें पता चलता है कि income elasticity is greater than one इस सिचुएशन क्रिएट होती हुई दिखाई देती है।
हमारा लास्ट जो यहाँ पे डिग्रीज यहाँ पे Income Elasticity Of Demand को प्रेजेंट करती है वो कहती है income elasticity is less than one. इस सिचुएशन के अंदर जहाँ पे इनकम के अंदर जितना चेंज हुआ है उससे भी कम यहाँ पे जब डिमांड के अंदर चेंजेस दिखाई देते हैं तो इसे income elasticity is less than one situation create करती हुई दिखाई देती है। जहाँ पे कंज्यूमर की इनकम के अंदर 25% चेंज अगर होता है तो डिमांड के अंदर 20% चेंज होता है। इनकम के अंदर 25% से चेंज होता है बट डिमांड यहाँ पे उतनी फुली रिस्पॉन्स नहीं देती है, जितना चेंज इनकम में हुआ उससे भी कम 20% चेंज यहाँ पे डिमांड के अंदर हमें दिखाई दे तो हमें पता चलता है ये income elasticity is less than one situation को प्रेजेंट करती है। जहाँ पे हमारे डेली यूज़फुल जो गुड्स होते हैं, राइस है, ब्रेड है, क्लॉथ है, इन, इनके अंदर जो चेंजेस आते हैं ये हमें लेस देन वन सिचुएशन को प्रेजेंट करते हुए दिखाई देते हैं। तो ये इसी कंडीशन के अंदर ही income elasticity is less than one create होती हुई दिखाई देती है। इस तरह से डायग्राम के अंदर हमें दिखाई देता है कि एक्स एक्सिस पे क्वांटिटी, वाई एक्सिस पे इनकम इन रुपीस दिखाई देते हैं। जिस तरह से इनिशियल इनकम ये ओ वाई इतनी है और जो इनिशियल क्वांटिटी जो डिमांडेड है वो ओ क्यू इतनी दिखाई देती है। डायग्राम के अंदर डी डी ये डिमांड कर्व प्रेजेंट करता हुआ दिखाई देता है। जिस तरह से इनकम में हुआ हुआ चेंज उसके कंपैरिजनली क्वांटिटी में होने वाला जो डिमांड है ये लेस देन होता हुआ दिखाई देता है। जिस तरह से वाई वाई वन इतनी इनकम में होने वाली इंक्रीज कंपैरिजनली क्वांटिटी में होने वाला जो चेंजेस है ये क्यू क्यू वन इतनी यहाँ पे quantity demanded less than होती हुई दिखाई देती है। तो इस तरह से जो इनकम में होने वाला जो चेंजेस है ये चेंजेस अगर 25% से अगर इंक्रीज करता हुआ दिखाई देता है तो उसके कंपैरिजनली यहाँ पे quantity demanded जो कंज्यूमर करता हुआ जो कंजम्पशन लेते हुए जो कमोडिटी है उसमें होने वाली जो डिमांड यहाँ पे जो प्रेजेंट करता है ये कंपैरिजनली कम होता हुआ दिखाई देता है। तो डायग्राम के अंदर टोटल जो इंक्रीज करता हुआ इनकम ओ वाई वन इतना है और उसके बतौर यहाँ पे जो क्वांटिटी में जो इंक्रीज किया गया है वो ओ क्यू वन इतनी दिखाई देती है। तो कंपैरिजनली जो चेंजेस है इनकम और क्वांटिटी में यहाँ पे डिफरेंस होने की वजह से ही यहाँ पे income elasticity is less than one साबित होता हुआ दिखाई देता है। इस तरह से हमारा जो लास्ट यहाँ पे जो पॉइंट बनता है वो कहता है measuring income elasticity of demand. तो यहाँ पे इनकम इलास्टिसिटी ये किस तरह से इन पांचों टाइप्स के अंदर किस तरह से यहाँ पे मिल पाई है, तो उसको मेजर करने के लिए हमें ये बेहतर तरीका यहाँ पे मिल पाता है कि हम देखें तो कौन से डिग्री के अंदर यहाँ पे जो Income Elasticity Of Demand ये चेंज हुआ है। अगर ये नेगेटिव इनकम इलास्टिसिटी है, जीरो इनकम इलास्टिसिटी है, यूनिटरी इनकम इलास्टिसिटी है, या income elasticity is greater than one, या last income elasticity is less than one, ये कौन से सिचुएशन के अंदर ये मेजर कर पाएंगे। तो इसको प्रेजेंट करने के लिए एक एग्जांपल के साथ हम देखें तो पांच टाइप के अंदर कौन से टाइप में ये measuring income elasticity of demand को प्रेजेंट करता है। एक एग्जांपल के साथ हम इस जो सिचुएशन है measuring income elasticity of demand किस तरह से की जाती है इसे देखने की कोशिश करेंगे। एग्जाम्पल के अंदर हम देखें तो सपोज करेंगे कि एक किसी भी कंज्यूमर की इनकम यहाँ पे जो इनकम है ये वन थाउजेंड यहाँ पे प्रेजेंट करेगी और उसकी जो डिमांड है ये टेन यूनिट्स ऑफ मैंगो को प्रेजेंट करती हुई दिखाई देती है। अगर हम अब मान लेते हैं कि उस कंज्यूमर की जो इनकम है अगर ये इनकम इंक्रीज होती है, ये वन थाउजेंड से टू थाउजेंड हो, अगर हो जाती है तो उसकी डिमांड भी इंक्रीज करेगी। इसकी डिमांड टेन यूनिट्स मैंगो के साथ साथ थर्टी यूनिट्स मैंगो करती हुई दिखाई देती है। इसी सिचुएशन के अंदर हमें निकालना है कि measuring income elasticity of demand कौन से मेथड को यहाँ पे इस सिचुएशन को प्रेजेंट करेगी। तो उसी तरह से हम फार्मूला को यूज़ करेंगे और फार्मूला के साथ हम वैल्यू अगर पुट करेंगे तो हमें उसका रिजल्ट मिल पाता है। तो इस तरह से हम फार्मूला के अंदर income elasticity of demand mango किस तरह से मेजर करेंगे तो उसका formula E Y is equal Y upon Q multiply delta Q upon delta Y. तो इस तरह से हमें उसकी जो वैल्यू है ये वैल्यू भी मिल पाई। तो हमारी जो इनकम यहाँ पे जो इनिशियल इनकम थी वो वन थाउजेंड थी और जो चेंजेस आया इनकम के अंदर वाई वन वो हमें मिल पाया टू थाउजेंड। तो यहाँ पे डेल्टा वाई ये हमें किस तरह से मिल पाएगा, तो हमें जो चेंज हुआ इनकम के अंदर ये चेंजेस हमें वन थाउजेंड के चेंजेस मिले, क्योंकि टू थाउजेंड यहाँ पे उसकी इंक्रीज की इनिशियल उसकी जो इनकम थी वन थाउजेंड थी, टू थाउजेंड के अंदर हम वन थाउजेंड अगर माइनस करेंगे तो हमें जो चेंज डेल्टा वाई है ये हमें वन थाउजेंड मिलता है। और क्वांटिटी हमें दी गई थी इनिशियल क्वांटिटी ये टेन यूनिट्स थी और जो चेंज हुआ है क्वांटिटी के अंदर ये थर्टी यूनिट्स अब मैंगो यहाँ पे दिखाई देती है। तो अगर हम ये भी चेंज करेंगे क्यू वन माइनस क्यू करेंगे तो हमें थर्टी माइनस टेन, तो यहाँ पे हमें जो चेंज क्वांटिटी डेल्टा जो यहाँ पे क्वांटिटी मिल पाई वो है ट्वेंटी यूनिट्स मैंगो। तो इस तरह से वैल्यू हम पुट करेंगे फॉर्मूला के साथ ई वाई इज इक्वल जो कहता है Y upon Q multiply delta Q upon delta Y. तो यहाँ पे वैल्यू पुट करेंगे, जो इनिशियल इनकम थी वो वन थाउजेंड थी, क्वांटिटी टेन और जो डेल्टा क्यू था वो ट्वेंटी और डेल्टा वाई ये वन थाउजेंड। तो E Y is equal one thousand upon ten multiply twenty upon one thousand, ये वन थाउजेंड वन थाउजेंड कट हो जाएंगे और ट्वेंटी और टेन को हम यहाँ पे डिवाइड करेंगे तो हमें आंसर मिल पाता है टू। तो ये सिचुएशन ग्रेटर देन यूनिटी इस सिचुएशन को प्रेजेंट करती हुई दिखाई देती है। तो इस तरह से इस किसी भी कॉन्सेप्ट के अंदर इनकम में क्या चेंजेस पर्सन से आया है उसके रिस्पॉन्स में डिमांड के अंदर क्या चेंजेस रेशो के अंदर मिल पाएंगे, इसको ही मेजर करने के साथ साथ income elasticity of demand present करती हुई दिखाई देती है।
तो आज के इस टॉपिक में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.